यूटुब पे हो और होरर कहानियों में इंटरस्ट रखते हो तो करण पिसाजनी के बारे में सुना होगा कि जो आदमी करण पिसाजनी की सिद्धी कर लेता है उसे अपने सामने आने वाले हर वैक्तिगा भूतकाल और जो समय चल रहा है उसके बारे में सारी जानकारी हो जाती है हाँ भाविशे नहीं बता पाती लेकिन ये बता देगी कि सामने वाले की जेब के अंदर चार रुपे पड़े हैं और एक परची भी है और ये तुम्हारे बारे में क्या सोचता है हर रात संबंद बनाने पड़ेंगे और पाने के लिए बहुत कठीन तपश्चा करनी पड़ती है इतनी कठीन तपश्चा कि उसमें आपको ही अपना मल मुत्र खाना पड़ेगा लेकिन हो सकती है लेकिन उसके बाद के अंजाम सुख से ज़्यादा दुख देते हैं आज इसी के बारे में बात करेंगे कहानी भेजी नहीं है किसी ने किसी के इच्छा थी कि इसके बारे में बात की जाए तो लेकिन आगया मैं नोलिज बटोर के जो सच्ची है नोलिज यह नहीं कि यह कर लो सिद्धी हो जाएगी वो कर लो सिद्धी हो जाएगी सिद्धी कर लो रुक जाओ पहले इसके फाइदे भी सुलो नुकसान भी सुलो नमश्कार जय बोलेनात मेरे नाम शंकर एमक कहानियां सुनाता हूँ ऐसी कहानियां जो सची गठना परादारित होती हैं और जो पुरानी कथाओं में से आप लोग कहते हैं मुझे सुनाने के लिए वो कहानिया इस चैनल पड़ लेके आता हूँ अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लो फिर जानते हैं क्या है करन पिसाजनी करन पिसाजनी एक ये कहेंगे कि नहीं आत्मा नहीं डेवी एक मिक्शर माल लो जो इतनी सुन्दर होती हैं कि आपने अगर एक बार देख ली तो आपको ये हो जाएगा कि अल्ली दिस मुझे ये ही चाहिए मैं और किसी को अब देखना ही नहीं चाहता इतनी सुन्दर होती हैं एक किताब आती है चार पन्नों वाली नहीं बलकि आपको पूरी बात तो क्या ही बताऊं एक सो नो पन्ने होते हैं उस किताब में और जो सिद्धी करता है न एक सिद्धी होती है साथ दिन की तेरा दिन की और तीज दिन की लोग लोग टाइम नहीं बिताना चाहते इन दिन में ही साथ दिन में ही सिद्धी कर लेना चाहते हैं अब आपको पता ही है कि लंबा जो रास्ता होता है वहां दोड के नहीं जाया जा सकता क्यों आप तेज दोडेंगे ठक जाएंगे रुख जाएंगे जो छोटा रास्ता होता है वो भाग के तै कर लिया जाता है कि थोड़ी ही दूर आप भाग के तै कर लो इसलिए लोग तिन दिन में ही सिद्धी करना ज्यादा अच्छा समझते हैं सिद्धी करने के लिए आपको एक कमरे में बंद हो जाना पड़ेगा अपने घर वालों से दूर, इस दुनिया से दूर, सारी मोह ममता से दूर एक कमरे में बंध होकर कुछ मंतर होते हैं जिनका उच्चार्ण करना होता है मंतर यूटुब पर बताने ही सकते खोल के मंतर होते हैं जिनका उच्चार्ण करना पड़ता है आपको पहले ही दिन से महसूस होना सुरू हो जाएगा कि आपके आस पास कोई है दूसरे ही डिन आपको दुंदला दुंदला दिखने लगेगा तकि लिकी पहले ही दिन थे आपको उसे ख्ष करना होगा उसे दिखाना होगा कि आप उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं अपना ही कुछ ना खाय पिया, अपना ही मल्मुतर खाना है पीना है और कच्चा, मीठ, मास, मच्छी ये सब चीज आपको खाना पड़ेगा तरीर को बहुत नुपसान पहुचेगा इन मैं सोटरम बताता हूँ आपको इन तीन दिनों में आपको पहले ही दिन से अपना मलमुतर खाना सुरू कर देना पड़ेगा बदन पर एक भी कपड़ा नहीं होना चाहिए और आपको लीन हो जाना पड़ेगा आपके मन में किसी और इस्त्रीक आया फिर कुछ और विचार नहीं आना चाहिए जब ये क्रिया करते हुए तीन दिन समात तो होगी ना तो जैसे स्वर्क का दर्वाजा खुलता है एक रोसनी आखोवे पड़ती है ऐसे कौन एक अपसरा चलती हुए आती है अती सुन्दर उसी तरह से प्रण पिसाजनी आएगी और आते ही आपके साथ कंबंद वनाने के खुशिस करेगी आप जितना गंदा जितना हो सकते हैं उटना हो ये तब वो खुश होगी उसके बाद आप नॉर्मल हो जाएंगे तो इसे कोई फरक ने पड़ता लेकिन अगर आपको ठीक से साधना है तो आपको मिलने के बाद भी तीन हफतों तक वही करना पड़ेगा जो आपने पिछले तीन दिन में किया है आएगी आपके साथ संबंद बनाएगी और हर रातरी के बाद वो एक कवारी करन्या में बदल जाती है समझ गए मतलब जैसे द्रोपति को एक वर्दान था के हर रात के बाद एक कुवारी कन्या में बदल जाओगी तुम किसी के भी साथ संब्द बनाओ उसके बाद एक कवारी कन्या में तब्दील हो जाओगी इसी तरह से रक्त पिसाजनी भी है वो आपके कंदे पे फिराजमान होती है और आप जैसकी कोई आया आपके सामने वो कुछ पूछ रहा है तो आपके कान में बताएगी इसका नाम ये है ये करता है ये काम है इस काम से आया इसका नाम ये है इसका गरी यहां आए तब कुछ बताएगी और आप बोलोगे कि चाहिए चाहिए हाजिर हो जाएगा लेकिन एक requirement है एक बंधन है कि आप उसे साधने के बाद किसी दूसरी इस्त्री के साथ ना ही संबंध बना सकते हैं ना ही सोच सकते हैं उसके बारे में और ना ही उसको छू सकते हैं यह कुछ प्रेज होते हैं बंधन होते हैं और हर आतरी आपको संबंध बनाना होगा आप जब बोलोगे जैसे बोलोगे जहां बोलोगे वहाँ आपके लिए हाजिर होगी और सुन्दर तो क्या ही बताओं मैं इतनी के आख निकल के आपकी नीचे भी गिर सकती हैं जब ऐसी चीजों के बारे में पड़ा जाता है सुना जाता है जाना जाता है ना तो इंटरस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है कि कैसी दिखती होगी क्या करती होगी आजकल किसको नीड़ नहीं है सेक्स की तो साध लेते हैं पैसा भी मिलता है सब कुछ मिलता है लेकिन आपको दुख बहुत होता है उसके पास आप खुछ चाओगे या तो मैं चला जाओ इस धरती से या तो कुछ हो जाए जिसके हो जैसे ये मेरे साथ से हट जाए कोई रास्ता नहीं है कि आपके पास से वो कही और चली जाए क्योंकि इन तीन दिनों में आपने उसे ये भरोसा दिला दिया है कि हाँ मैं कुछ भी कर सकता हूँ तुम्हारे लिए फिर जिस लड़की को पता चल जाता है कि ये तो मेरे सारों पे नाचेगा तो वो तो नचाएगी हिवाई और क्या बता हूँ मैं बता दूँआ तो दो चार लोग साथ नहें लग जाएंगी कि मैं भी साथ लूँगा मैं भी ये कर लूँगा अर आपको और जानना है करनपी साजनी के बारे में कमट सेक्शन में लिखिएगा लेके आएंगे वीडियो एक पूरी करनपी साजनी के बारे में पूरी का मतलब पूरी और थेंक्यू सो मच वीडियो एंड तक देखी बहुत बहुत धन्यवाद लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने क्या बात हो गई है अंगुठे चल नहीं रहे गया यह बटन लगवा रखा है इस पेशल मैंने यह दवाने के लिए लगवा रखा है आप दवा दो फिर ठीक है मिलते हैं अंगली वीडियो में कोई हो कहानी आपकी भी तो बेजो मैं किसी की कहानी यहाँ सच साबित करने नहीं बैठा हूं कि इसकी कहानी सच है सच मानो मैं मानता हूं सच और सच मान के सब की कहानी सुनाता हूं लोगों को बस इतना ही दनाorse ठीक्ट झाल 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 झाल